hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. तो आज के वीडियो में आप लोगों को बिकी हुई गाय का डिटेल देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी दबा लें और ऑल पे क्लिक करें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। मैं लगातार आप लोगों को Pashu Mandi से रिलेटेड जानकारी देता रहता हूं और मैं अपने फार्म से भी, dairy farm से भी लगातार जानकारी देता रहता हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ और कहूँगा कि अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले इस गाय का डिटेल कि क्या प्राइस में बिकी है। और एक एच एफ ब्रीड की गाय भी सेल हुई है, काफ़ी बढ़िया प्राइस में बिकी है। तो आप लोगों को भी उसका प्राइस जानकर मुझे उम्मीद है कि अच्छा लगेगा और आप लोग फीडबैक भी दे सकते हैं। तो ये गाय जो देख पा रहे हैं आप, छः दांत पे है और आज की मंडी में सेल हो गई है ये गाय। काफ़ी अच्छे अडर की बनावट वगैरह है, पैसा यहाँ पर गिना जा रहा है। तो ये गाय छः दांत पे है और आज की मंडी में ये गाय मात्र बयालीस हज़ार रुपये में सेल हो गई है, फोर्टी टू थाउजेंड में। और सोलह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। उस एंगल से भी इसके अडर की बनावट एक बार दिखाना चाहूँगा। गाय काफ़ी अच्छी है, लेंथ वगैरह में देख सकते हैं। छः दांत पे है और मिल्किंग कैपेसिटी सोलह लीटर इसके नीचे बताया गया है। और फोर्टी टू थाउजेंड यानी बयालीस हज़ार रुपये में ये गाय आज की मंडी में बिकी है। बच्चा इसके नीचे मेल है। तो बैक साइड से अडर की बनावट एक बार दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे अडर की बाट की गाय है ये। तो आज की मंडी में ये गाय सेल हुई है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा प्राइस में सेल हुआ, ठीक है या महंगा लिया इन्होंने। तो दूसरी गाय का डिटेल दे दूं, उसके बाद एक एच एफ गाय है उसका भी डिटेल देंगे आप लोगों को। ये गाय कद काठी में थोड़ा सा छोटी है, लेकिन मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे भी काफ़ी बढ़िया है। तो छः दांत पे ये भी गाय है और इसके नीचे जो मिल्किंग कैपेसिटी है वो दोनों समय का तेरह लीटर बताया गया है। जिन्होंने ख़रीदा है उनका अनुमान है कि ये गाय तेरह लीटर दोनों समय में मिल्क करेगी और मुझे भी लगता है कि ग्यारह साढ़े ग्यारह लीटर के आसपास करेगी। तेरह तो ज़्यादा अनुमान लगा रहे हैं, लेकिन मेरा अनुमान है जहाँ तक साढ़े ग्यारह लीटर के आसपास मिल्क करना चाहिए इस गाय को। और आज की मंडी में ये गाय मात्र थर्टी फोर थाउजेंड में सेल हो गई है, चौंतीस हज़ार रुपये में बिकी है ये गाय। तो काफ़ी अच्छे प्राइस में इन्होंने ख़रीदा है। दांत में है अभी गाय छः दांत की और बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चा है। तो छः दांत, तेरह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, चौंतीस हज़ार में ये गाय बिकी है। अडर की बनावट देखा आपने, बच्चा मेल है इसके नीचे। तो चलिए एच एफ ब्रीड की गाय की बात कर रहे थे तो उसका डिटेल दे दूं आपको।
जो कि ये गाय सेल हुई है और काफ़ी अच्छे ब्रीड पे है, देख सकते हैं। ये एच एफ ब्रीड की गाय और काफ़ी शानदार अच्छी गाय मुझे लगी और अच्छी प्राइस में बिकी है, तो पूरी डिटेल दूंगा। और हंड्रेड परसेंट नहीं कहेंगे इसे एच एफ, लेकिन अच्छा परसेंटेज है। अडर की बनावट देख सकते हैं, काफ़ी शानदार थन बनाकर रखी है ये गाय। दांत में मिल चुकी है और तीसरे बार ये गाय ने बच्चा दिया है, जो कि बछड़े बच्चे को जन्म दी है। इसके नीचे बाछा बच्चा है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो 16 लीटर मिल्क कैपेसिटी इसके नीचे बताया जा रहा है और मेरा भी अनुमान है कि 15-16 लीटर मिल्क करना चाहिए इस गाय को, जिस तरह की अडर की बनावट है और ब्रीड में गाय है तो 16 लीटर 15 लीटर मिल्क करेगी। और अगर बात की जाए बच्चे की तो देख सकते हैं मेल बच्चा है। और प्राइस की अगर बात की जाए तो मात्र आज की मंडी में ये गाय 44,500 में सेल हो गई है, 44,500 में। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की मंडी में जो गाय सेल हुई है उसका प्राइस आप लोगों को कैसा लगा, महंगा है सस्ता है, ये ज़रूर कमेंट करें ताकि दूसरे लोगों को भी सपोर्ट मिल सके। तो कुछ बिकी हुई गाय का प्राइस बताया मैंने, अब यहाँ पर कुछ सेल के लिए जो उपलब्ध गाय है उसका भी डिटेल दे देता हूँ और उसके बाद फिर वीडियो को अंत करेंगे। तो कोशिश कर रहा हूँ तीन चार गाय का डिटेल और दिया जाए इस वीडियो में। दांत में ये गाय मिल चुकी है और मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो 14 लीटर बताया गया है। और घुमा कर दिखा रहे हैं गाय को, तो बैक साइड से इसका एक बार और करीब से अडर कवर करना चाहेंगे और क्या है प्राइस वो भी बताना चाहेंगे। दांत में ये गाय मिल चुकी है, मिल्किंग कैपेसिटी 14 लीटर बताया गया है और अडर की बनावट एक बार दिखाता चलूँ आपको साथ में, देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है, 14 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का मात्र आज की मंडी में 42,000 प्राइस रखा गया है, बच्चा फीमेल है। तो आगे इस गाय का भी डिटेल दे दूं, जो कि कल रात की बी आई वी गाय है और यहाँ पर कुछ डिस्चार्ज भी कर रही है गाय। तो क्या है पूरा डिटेल वो देना चाहेंगे आप लोगों को। सबसे पहले दांत के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाय दांत में चार बताई जा रही है और ये भी एच एफ क्रॉस ब्रीड की गाय है। और मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो जैसा कि इनके ऑनर का कहना है कि अभी इसके नीचे जो खीस है, जिसे फेनुस भी हम लोग कहते हैं, तो वो अभी 9 लीटर इसके नीचे तैयार है और इनका अनुमान है कि 12 से 13 लीटर तक ये गाय मिल्क करेगी। पहले ब्यात की गाय है। और प्राइस की अगर बात की जाए तो 46,000 इस गाय का प्राइस रखा है इन्होंने, छियालीस हज़ार रुपया, जो कि थोड़ा सा महंगा लग रहा है मिल्क के हिसाब से। और बच्चा फीमेल है तो देख सकते हैं डिस्चार्ज वगैरह आप, और ये अडर की बनावट है। तो चलिए आगे कुछ और गाय का डिटेल देता चलूँ आपको, बने रहे वीडियो में अंत तक। तो यहाँ पर साहिवाल क्रॉस की गाय देखने को मिली है और क्या है मिल्किंग कैपेसिटी वगैरह वो बताएंगे आपको। अडर की बनावट पहले फोकस करें आप लोग, और गाय का लेंथ, हाइट, तो क्रॉस ब्रीड की गाय है। बहुत सारे भाई क्रॉस ब्रीड की गाय लेना चाहते हैं और बहुत सारे भाई कमेंट भी करते हैं, तो क्रॉस ब्रीड की गाय इस मंडी में मिल भी जाती है बहुत आसानी से और आकर इस मंडी में क्रॉस ब्रीड की गाय ले सकते हैं आप। और दांत की अगर बात की जाए तो छः दांत पे ये गाय बताई जा रही है और हाइट लेंथ भी देख सकते हैं। अडर की बनावट आपने देखी, एक बार और कोशिश करके आप लोगों को अडर की बनावट दिखाऊंगा। मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर है, तो देख सकते हैं अडर की बनावट काफ़ी बढ़िया, 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। और डिमांड की अगर बात की जाए तो 39,000 इस गाय का प्राइस रखा गया है। और ये थोड़ा सा प्राइस ठीक लगा मुझे इसलिए कि ये किसान भाई की गाय है, बच्चा मेल है इसके नीचे। और यहाँ पर एक और गाय क्रॉस ब्रीड की देखने को मिल गई है, तो इसका भी डिटेल देता चलूँ आप लोगों को। ये गाय भी अपने छः दांत पे बताई जा रही है और ये भी साहिवाल से क्रॉस ब्रीड की ही गाय है, तो छः दांत पे है और इसके नीचे भी मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर बताया जा रहा है दोनों समय का। और एक बार बैक साइड से भी वीडियो इस गाय का कवर करेंगे। और 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का तैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये डिमांड रखा गया है। थनों की बनावट देख सकते हैं, 43,500। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है। गाय इस एंगल से भी देख सकते हैं आप। तो मंडी काफ़ी अच्छी लगी थी और बिकी हुई गाय का भी डिटेल दिया। तो एक ये गाय है, इसका डिटेल देने के बाद फिर वीडियो को अंत करेंगे, तो बने रहें और इसका डिटेल जानें आप वीडियो में। तो ये गाय भी दांत में मिल चुकी है और मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में दोनों समय का 10 लीटर बताया जा रहा है। और मिल्किंग कैपेसिटी जैसा कि 10 लीटर बताया जा रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 10 लीटर ये मिल्क करेगी। और अगर प्राइस की बात की जाए तो 35,000 इस गाय का प्राइस रखा गया है। और उम्मीद है कि दोनों समय में ये गाय साढ़े सात सात लीटर के आसपास मिल्क करेगी और लगभग ये गाय आपको छब्बीस हज़ार सत्ताईस हज़ार रुपये तक मिल जाएगी। बच्चा फीमेल है, गिर का बच्चा देख पा रहे हैं आप, तो ले सकते हैं अगर इस तरह की कम रेंज की गाय चाहिए तो। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।